नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के किसानों के लिए खुशखबरी, केसीसी लोन का ऋण होगा माफ। राज्य में केसीसी धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी है। राज्य सरकार जल्द ही केसीसी लोन पर लगने वाले ब्याज का पूरा खर्च वहन करेगी, बशर्ते कि किसान अपने लोन की किस्त 31 मार्च से पहले बैंक में जमा कर दे। जानकारी के मुताबिक केसीसी लोन पर सात प्रतिशत का ब्याज लगता है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार तीन तीन प्रतिशत ब्याज का खर्च वहन करती है। ऐसे में किसान को सिर्फ एक प्रतिशत ही ब्याज देना पड़ता था, लेकिन देखा गया है कि एक प्रतिशत के चलते कई किसानों का केसीसी लोन एनपीए की ओर जा रहा है। ऐसे में सरकार ने किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए एक प्रतिशत ब्याज की राशि का भी खर्च वहन उठाएगी। यानी अब राज्य सरकार की ओर से चार प्रतिशत ब्याज का पैसा बैंक वालों को दिया जाएगा। सरकार ने यह फैसला लगातार दो साल से राज्य में हो रहे सुखाड़ की स्थिति को देखते हुए लिया है। बता दें, राज्य में करीब उन्नीस लाख से ज़्यादा किसान क्रेडिट कार्ड धारक हैं। पिछले साल इसमें बढ़ोतरी हुई है। सरकार की जागरूकता अभियान के चलते राज्य में 6.25 नए किसान केसीसी धारक हुए हैं। वहीं एक लाख साठ हजार रुपये केसीसी लोन लेने के लिए किसानों को बैंक को कोई खास दस्तावेज भी नहीं देना पड़ा है। प्रकृति पर्व करम की राज्यपाल और सीएम ने दी बधाई। Jharkhand में आदिवासी समाज धूमधाम से प्रकृति पर्व करम मना रहा है। इस मौके पर राज्यपाल, मुख्यमंत्री समेत तमाम नेता शुभकामनाएं दे रहे हैं। बता दें, प्रकृति पर्व करम की पूरे राज्य में धूम है। आदिवासी समाज के लोग धूमधाम से इस पर्व को मना रहे हैं। करम की डाली को स्थापित कर महिलाएं उसकी पूजा कर रही हैं। इसी अवसर पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, Cm Hemant सोरेन समेत कई गणमान्य लोगों ने लोगों को बधाई दी है। बता दें, राज्यपाल ने भाई बहन के अटूट प्रेम के करम पर्व को कर्मा भी कहते हैं। आदिवासी समाज के लोग पूरे विधि विधान से पूजा करते हैं। बहनें अपने भाइयों की सलामती और खुशहाली की दुआ मांगती है। इस पर्व के मौके पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सभी को बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि समस्त राज्यवासियों को कर्मा पूजा की बधाई। Jharkhand में आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार 3.0 जल्द होगा शुरू। Jharkhand सरकार फिर एक बार आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार शुरू करने जा रही है। इस बार इसे आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार 3.0 नाम दिया गया है। इससे पहले सरकार ने सभी जिलों से आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार 1.0 और आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार 2.0 के तहत मिली शिकायतों और उस पर हुई कार्रवाई का एटीआर यानी एक्शन टेकन रिपोर्ट मांगी है। कांग्रेस ने सरकार द्वारा एटीआर रिपोर्ट मांगे जाने को बेहतर कदम बताया है। कांग्रेस के प्रदेश महासचिव राकेश सिन्हा ने कहा है कि सरकार की प्रतिबद्धता जनता के प्रति है। उन्होंने कहा है कि भाजपा के नेताओं की प्रतिबद्धता अपने नेताओं का चेहरा चमकाना भर है, लेकिन राज्य की महागठबंधन की सरकार की प्राथमिकता दूर दराज के क्षेत्रों में रहने वाली जनता की शिकायतों को दूर करना है। Jharkhand में नक्सलियों का प्राइवेट कंपनी के कर्मचारियों पर हमला। Jharkhand में Ranchi सीमा से सटे लातेहार में सोमवार को नक्सलियों ने बड़ा हमला किया है। बताया जाता है कि चंदवा में प्रतिबंधित संगठन भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्यों ने सोमवार शाम एक रेलवे निर्माण स्थल पर कम से कम चार वाहनों को आग लगा दी और एक निजी कंपनी के कर्मचारियों पर हमला किया। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक यह घटना चंदवा थाना क्षेत्र के चट्टी नदी पुल के पास हुई है। पुलिस अधिकारियों ने बताया है कि माओवादियों ने सोमवार को Jharkhand में Ranchi लातेहार सीमा के पास एक छोटे से शहर में तीसरे रेलवे निर्माण स्थल पर हमला किया। माओवादियों का एक समूह घटनास्थल पर पहुंचा और तीन भारी वाहनों एवं एक एसयूवी को आग के हवाले कर दिया। घटना Ranchi के मैकलुस्कीगंज स्थित छाटी नदी पर बने ओवरब्रिज पर हुई है। पारा शिक्षकों का आंदोलन तेज, मुंडन कराकर सरकार को दी चेतावनी। Jharkhand के पारा शिक्षक यानी सहायक अध्यापकों ने अपने आंदोलन को तेज कर दिया है। पारा शिक्षक Jharkhand सरकार को बिहार सरकार से सीख लेने की सलाह दे रहे हैं। बिहार में नियोजित शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा देने की तैयारी चल रही है। बता दें, बिहार में नियोजित शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दिए जाने की तैयारी के बीच Jharkhand में भी पारा शिक्षकों को वेतन मान देने की मांग तेज हो गई है। बिहार से जैसे ही यह खबर Jharkhand पहुंची, आंदोलनरत टेट पास पारा शिक्षक Hemant सरकार पर दबाव बनाने में जुट गए हैं। राजभवन के समक्ष धरना दे रहे टेट पास पारा शिक्षकों ने इस दौरान न केवल बिहार से सीखने की सलाह सरकार को दी है, बल्कि सरकारी उदासीनता के विरोध में मुंडन कराकर मांगे पूरी नहीं होने पर अगले चुनाव में सबक सिखाने की बात तक कह डाली है। Jharkhand में एक और ट्रेन डकैती, पलामू एक्सप्रेस में लूटपाट। उड़ीसा के संबलपुर से जम्मू तवी जाने वाली मुरी एक्सप्रेस में डकैती के बाद अब Jharkhand की एक और ट्रेन में डकैतों ने धावा बोल दिया है। बरकाखाना से पटना के बीच चलने वाली पलामू एक्सप्रेस में रविवार देर रात लूटपाट की वारदात सामने आई है। घटना अनुग्रह नारायण रोड और डेहरी ऑनसोन रेलवे स्टेशन के बीच 12 बजे रात में हुई। बता दें, हथियारबंद डकैत ट्रेन के स्लीपर कोच एस टू में घुसे और यात्रियों पर हमला और लूटपाट करके फरार हो गए। लूट का शिकार बने उटारी के एक युवक ने बताया है कि पांच डकैतों ने वारदात को अंजाम दिया है। उसके पास से पैंतीस सौ रुपये और कपड़े का बैग लूट लिया। युवक पटना में रहकर पढ़ाई करता था और वो अपने घर आ रहा था। बोगी में चार यात्रियों के साथ लूटपाट की गई है और इस दौरान उन पर हमला भी किया गया है।
वन अधिकार के लिए अबुआ बीर दिसोम अभियान शुरू करेंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर राज्य के भूमिहीन आदिवासियों को वन पट्टा देने के लिए अक्टूबर से बड़े स्तर पर वन अधिकार अभियान अबुआ वीर दिसोम अभियान शुरू होने जा रहा है। इस प्रक्रिया को सशक्त और पारदर्शी बनाने के लिए वन क्षेत्र के अंतर्गत हर गांव में वन अधिकार समिति, अनुमंडल स्तरीय वन अधिकार समिति और जिला स्तरीय वन अधिकार समिति का पुनर्गठन किया जाएगा। वन अधिकार समिति के पुनर्गठन के लिए विशेष ग्राम सभा का भी आयोजन किया जाएगा। सूत्रों के अनुसार अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने वन अधिकार अभियान की रूपरेखा तैयार कर ली है। मुख्यमंत्री अक्टूबर से दिसंबर तक चलने वाले वन अधिकार अभियान अबुआ बीर दिसोम अभियान की शुरुआत राज्य स्तरीय प्रशिक्षण सह कार्यशाला के माध्यम से करेंगे। शिबू सोरेन के लोकपाल से जुड़े मामले में सुनवाई पूरी। झामुमो सुप्रीमो और राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन पर भारत के लोकपाल की जांच से जुड़े मामले में सोमवार को दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई पूरी हो गई है। न्यायमूर्ति सुब्रमण्यम प्रसाद की पीठ ने इस मामले में सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रखा है। मामला शिबू सोरेन द्वारा कथित रूप से आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने से जुड़ा है। मामले में लोकपाल जांच की कार्यवाही शुरू की गई थी, जिसके खिलाफ सोरेन ने कोर्ट का रुख किया था। सोरेन की याचिका पर हाई कोर्ट की एकल पीठ ने विस्तृत सुनवाई की है। सोरेन का पक्ष जानने के बाद लोकपाल से साक्ष्य भी तलब किए गए हैं। सरकारी स्कूलों में होगा मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम का आयोजन। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में मेरा माटी मेरा देश कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। स्कूल संचालन से पहले छात्र छात्राएं अमृत कलश यात्रा निकालेंगे। इस दौरान प्रभात फेरी निकाली जाएगी। इस दौरान आज़ादी दिलाने वाले वीरों और नायकों को याद किया जाएगा और उन्हें श्रद्धांजलि भी दी जाएगी। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इसके लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश जारी कर दिया है। बता दें, तीस सितंबर तक स्कूल से किसी भी दिन प्रभात फेरी निकाली जा सकेगी। स्कूल के पोषक क्षेत्र में प्रभात फेरी का आयोजन होगा। इसमें राष्ट्रीय ध्वज, स्थानीय वीरों के पोस्टर रखा जाएगा। इसके अलावा छात्र ढोल नगाड़े व स्थानीय वाद्य यंत्र का प्रयोग कर त्यौहार का हर्षोल्लास माहौल मनाएंगे। पूजा सिंघल को राहत नहीं, जमानत पर सुनवाई अक्टूबर में। मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपी और निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को सोमवार को सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली है। जमानत के लिए अब उन्हें 30 अक्टूबर तक का इंतजार करना होगा। सोमवार को जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस सुधांशु धुलिया की कोर्ट ने याचिका पर विस्तृत सुनवाई के लिए 30 अक्टूबर की तिथि निर्धारित की है। पूजा सिंघल ने नियमित जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। सोमवार को सुनवाई के दौरान ईडी की ओर से जमानत का विरोध किया गया। अदालत को बताया गया कि पूजा सिंघल के खिलाफ गंभीर आरोप है और उनके खिलाफ पर्याप्त साक्ष्य भी है। जेल से बाहर निकलने के बाद इस मामले को वह प्रभावित कर सकती है।
राज्य भर में हर्षोल्लास से मना करम पर्व। Ranchi समेत पूरे Jharkhand में सोमवार को भाई बहन के प्रेम का प्रतीक कर्मा पर्व धूमधाम से मनाया गया। इस दौरान अखाड़ा में पाहन ने करम डाल स्थापित की, जिसकी पूजा अर्चना की गई। इसके बाद युवक युवतियों ने पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ सामूहिक रूप से करम गीत गाते हुए नृत्य किया। गांवों के अलावा कॉलेजों में विशेष तौर पर करम महोत्सव का आयोजन किया गया, जिसमें मांदर की थाप पर करम गीत गाते हुए शिक्षकों के साथ छात्र छात्राएं भी झूमती दिखी। Ranchi के विमेंस कॉलेज में इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम में करम गीत पर मांदर बजाते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व नृत्य करते महिलाएं देखी गई। हॉस्टल में रहने वाले छात्रों को अब सरकार देगी राशन। हॉस्टल में रहने वाले छात्रों को अब घर से चावल दाल लाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि अब आपके खाने पीने और रहने के साथ पढ़ाई का पूरा खर्च सरकार उठाएगी। यह सौगात सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने करम पर्व के मौके पर आदिवासी व वंचित समुदाय के विद्यार्थियों को दी है। वे सोमवार को विमेंस कॉलेज में आदिवासी बालक बालिका छात्रावास में आयोजित करम महोत्सव में मुख्य अतिथि के रूप में बोल रहे थे। सीएम के साथ उनके दोनों पुत्र भी थे। करमदेव की पारंपरिक पूजा के बाद सीएम ने अखाड़ा में नृत्य भी किया, छात्राओं के साथ सेल्फी भी ली। अपने संबोधन में हेमंत सोरेन ने कहा है कि कल्याण विभाग के जितने भी छात्रावास हैं सभी का जीर्णोद्धार होगा। विमेंस कॉलेज में एक छात्रावास तैयार किया गया है। आदिम जनजाति बच्चों के लिए प्रतियोगी परीक्षा के लिए भी निःशुल्क कोचिंग की व्यवस्था की गई है। आदिवासियों ने ही प्रकृति पर्यावरण को बचाकर रखा है, राज्यपाल। Ranchi विश्वविद्यालय के जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा संकाय के अखाड़ा में सोमवार को करम महोत्सव मना। मुख्य अतिथि राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन थे। राज्यपाल ने अखाड़ा में पाहनों के साथ करम गोसाई की पूजा की। उन्होंने कहा है कि करम पर्व सभी समुदाय के लोगों को करीब लाता है। विश्व भर में आदिवासियों ने ही प्रकृति और पर्यावरण को बचा कर रखा है। करम पूजा प्रकृति और मनुष्य के बीच प्रगाढ़ता का प्रतीक है। यह पर्व सद्भावना की प्रेरणा देता है। हर गांव में अखाड़ा का निर्माण होगा, रामेश्वर उरांव। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि मातृभाषाओं की सांस्कृतिक धरोहर बचाने के लिए हर गांव में अगले बजट में अखाड़ा बनाने व सभी कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाओं की पढ़ाई के साथ लोक संस्कृति बचाने को वाद्य यंत्रों की व्यवस्था की जाएगी। वह डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी में आयोजित करम पर्व महोत्सव में बतौर मुख्य अतिथि मौजूद थे। महोत्सव की अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर तपन कुमार सांडिल्य ने की है। उन्होंने कहा है कि पर्व त्योहार के माध्यम से प्रकृति और पर्यावरण को संरक्षित करने की अनमोल विरासत Jharkhand में है। Jharkhand राज्य खुला विश्वविद्यालय के कुलपति त्रिवेणीनाथ साहू ने Jharkhand नृत्य संगीत कला को बचाए रखने पर जोर दिया है।
सरकारी मकड़जाल में फंसे Jharkhand के वित्त रहित शिक्षक। Jharkhand वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने मांगों को लेकर राज्य सरकार के खिलाफ चरणबद्ध आंदोलन करने का निर्णय लिया है। मोर्चा के सदस्यों ने कहा है कि वित्त रहित शिक्षक आज दर दर भटकने को मजबूर हैं, लेकिन सरकार अपना वादा नहीं निभा रही। राज्य में लंबे समय से चल रहे वित्त रहित शैक्षणिक संस्थान सरकारी मकड़जाल में फंस कर रह गए हैं। हालात यह है कि वेतनमान की बात तो दूर, अनुदान के लिए भी स्कूल और कॉलेज तरस रहे हैं। ऐसे में सरकार की वादा खिलाफी के विरोध में Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने बड़ा आंदोलन करने की तैयारी की है। इसके तहत अस्थायीकरण की मांग कर रहे राज्य के करीब पंद्रह हजार वित्त रहित शिक्षण संस्थानों में कार्यरत कर्मियों ने विधायक आवास का घेराव करने का निर्णय लिया है। Jharkhand में पेशा रूल ग्राम सभा करेगी सौ शासन को सुनिश्चित। Jharkhand में पेशा रूल के ड्राफ्ट को अंतिम रूप दे दिया गया है। इसके तहत ग्राम सभा को अपराध पर आर्थिक दंड लगाने का अधिकार होगा। इसे लेकर राजनीतिक प्रक्रिया भी आने लगी है। बता दें, Jharkhand में धड़ेल से आदिवासियों की जमीन हड़पी जा रही है। उनकी कला संस्कृति रीति रिवाज पर खतरा मंडरा रहा है। इसको बचाने के लिए पेशा रूल की मांग सड़क से सदन तक उठती रही है। फिर भी राज्य बनने के तेईस वर्ष बाद यह व्यवस्था एक अबूझ पहेली रही है। लिहाजा आदिवासी हित को देखते हुए Hemant सरकार ने पेशा रूल 2022 के लिए आपत्ति और सुझाव मांगे थे, जिसको अंतिम रूप दे दिया गया है। इसके तहत ग्राम सभा के पास असीम शक्तियां होंगी। बता दें, राज्य सरकार के इस पहल पर राजनीतिक दलों की प्रक्रिया आने लगी है। प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने करम पर्व का गिफ्ट बताते हुए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के प्रति आभार जताया है। छह साल के बेटे के साथ अपनी आबरू बचाने मंत्री दरबार पहुंची महिला। Ranchi में कांग्रेस कार्यालय में मंत्री बन्ना गुप्ता ने जनसुनवाई की, जहां पर एक महिला अपने छह साल के बेटे के साथ पहुंची और कहा कि पति की मौत के बाद एक आदमी उसे लगातार परेशान कर रहा है। कई जगहों पर शिकायत की, मंत्री आलमगीर आलम के दरबार में फरियाद लगाई, एसएसपी से भी गुहार लगाई, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। बता दें, कांग्रेस की जनसुनवाई में दूसरी बार पहुंची महिला ने बताया है कि कोरोना काल में पति की मौत होने के बाद मनोज नाम का एक व्यक्ति लगातार उसके साथ गलत हरकत कर रहा है। पहले रातू थाना में शिकायत करने की कोशिश की, पर मामला दर्ज नहीं किया गया। फिर कोर्ट में कंप्लेन केस किया तो वहां से कार्रवाई का आदेश मिलने के बाद भी रातू पुलिस चुप्पी साधे हुई है। महिला ने बताया है कि मंत्री आलमगीर आलम की जनसुनवाई में भी उन्होंने गुहार लगाई थी, लेकिन कुछ नहीं हुआ। सोमवार को मंत्री बन्ना गुप्ता ने महिला की शिकायत पर एसएसपी को कॉल करके कार्रवाई सुनिश्चित करने को कहा है।
पद्मश्री बलबीर दत्त की पुस्तक भारत विभाजन और पाकिस्तान के षड्यंत्र का लोकार्पण। राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश ने पद्मश्री बलबीर दत्त की पुस्तक भारत विभाजन और पाकिस्तान के षड्यंत्र का लोकार्पण किया है। Ranchi के चेंबर भवन में आयोजित पुस्तक लोकार्पण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि यह पुस्तक अथक साधना, शोध, तप, अध्ययन और संधान के बाद बनी है। बलबीर दत्त की पहचान भी वही है, बहुत डूबकर, खोजकर, अध्ययन और शोध के बाद वो चीज़ें को लिखते हैं। उसी क्रम में इस पुस्तक की रचना की गई है। यह पुस्तक नई पीढ़ी के लिए और वैसे सभी लोगों के लिए उपयोगी है जो अपने काम को अच्छी तरह से संपन्न करना चाहते हैं। यह हमारे अतीत ही नहीं, वर्तमान और भविष्य को भी प्रभावित करता है। हरिवंश ने कहा है कि बलबीर दत्त का जन्म पाकिस्तान के लाहौर में हुआ। विभाजन के दंश को उन्होंने करीबी से देखा है।